Let's do question number 12th of exercise 8B, that is circles. Question number 12th is, in two concentric circles, a chord of length 8 centimeter of the larger circle. वो कह रहे हैं दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल हैं, कॉर्ड है लार्जर सर्कल की जिसकी लेंथ है 8 centimetre, touches the smaller circle. वो टच कर रही है स्मॉलर सर्कल को। जैसे जैसे कह रहा है वैसे वैसे कर लेते हैं। देखिए ये दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल हैं जिसकी बिगर की कॉर्ड स्मॉलर सर्कल को टच करती हुई जा रही है। आगे क्या कह रहा है, कॉर्ड की लेंथ दे रखी है एक चीज़ हमें 8 सेंटीमीटर, तो ये हमारी 8 सेंटीमीटर दे रखी है। और क्या कह रहा है आगे देखिए, if the radius of the larger circle is 5 centimetre, अगर ये सेंटर ओ है और लार्जर सर्कल का रेडियस क्या होगा, जो लार्जर सर्कल को टच करेगा, तो मैं यहाँ से इसको ज्वाइन कर देती हूँ, तो ये आ गया लार्जर सर्कल का रेडियस। इसको मान लेते हैं बी पॉइंट, ये है ए पॉइंट। लार्जर सर्कल का रेडियस है 5 सेंटीमीटर, ये आ गया 5 सेंटीमीटर। आगे क्या कह रहा है, then find the radius of the smaller circle. तो हमें स्मॉलर सर्कल का रेडियस निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, देखिए हमें पता है अगर मैं इसको ज्वाइन कर दूं तो ये हमारा स्मॉलर सर्कल का रेडियस हो जाएगा। ये क्या हो गया हमारा स्मॉलर सर्कल का रेडियस, और ये मान लीजिए सी पॉइंट है, राइट। तो हमें क्या क्या दिया हुआ है, ओ बी दे रखा है 5 centimetre, radius of larger circle है, लार्जर सर्कल, और ओ सी दे क्या है हमारा, ओ सी हमें निकालना है जो कि है radius of smaller circle, smaller circle. और हमारा क्या है, ए बी क्या है, 8 सेंटीमीटर है, जो कि है chord of bigger circle, chord of big circle, big कहें या लार्ज कहें, बात एक ही है। अब हमें पता है कि क्लास नाइन्थ में पढ़ा था, जब भी सेंटर से कॉर्ड पे परपेंडिकुलर करता है तो, तो वो दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। As we know that perpendicular from the center to the chord, from the center to the chord, sorry, on the chord, on the chord, जब सेंटर से कॉर्ड पे परपेंडिकुलर करता है, गिरता है तो बाइसेक्ट करता है, bisect the chord in equal parts, equal parts में बाइसेक्ट करता है, तो दैट मीन्स हमारा ए सी किसके इक्वल हो गया, सी बी के, जो कि कैसे निकलेगा, ए बी का आधा करके, that is 8 divided by 2, 4 centimetre आ गया, राइट। अब हम, हमें ये पता चल गया सी बी, हमें ओ बी पता चल गया, और हमें पता है ओ सी क्या है। मैंने यहाँ पे रेडियस लिखा है लेकिन ये रेडियस भी है और परपेंडिकुलर भी है, तो ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो as OC is perpendicular on AB, so angle OCB कितना हो गया, 90 डिग्री का हो गया। अब इस ट्राइंगल की बात करेंगे, कौन से, OCB ट्राइंगल की। तो इन ट्राइंगल OCB जो कि राइट एंगल्ड है, राइट एंगल एट सी, तो बाय यूजिंग, क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल है तो पाइथागोरस Theorem यूज कर सकते हैं, तो by using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem किसका स्क्वायर करेंगे, देखिए OB का स्क्वायर कर लेते हैं क्योंकि वो हाइपोटेन्यूज है, तो OB square equals to OC square plus CB square. अब OB हमें 5 दे रखा है, OC हमें निकालना है, और CB कितना आया हमारा भी, CB आया 4 सेंटीमीटर, तो ये आ गया 4 का होल स्क्वायर, तो ये कितना आ गया 25 equals to OC square plus 16। तो OC स्क्वायर कितना आ गया 25, 16 उधर जाके माइनस का हो गया, तो OC स्क्वायर आ गया 9 और OC आ गया square root of 9, that is 3 centimetre. तो OC कहें या रेडियस कहें स्मॉलर सर्कल का, बात एक ही है। तो hence radius of smaller circle is 3 centimetre is the answer.